दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा Whatsapp account delete कैसे करते हैं Permanently. Whatsapp account delete करने से होता क्या है, पहले वो मैं आपको बता देता हूं। अगर दोस्तों आप अपने फोन से सिर्फ व्हाट्सएप को डिलीट करते हैं तो इससे क्या होगा, जिसके भी पास आपका मोबाइल नंबर सेव होगा वो कॉन्टैक्ट लिस्ट में आएगा, तो आपके नंबर को दोस्तों वो यहां पर ओपन कर सकता है। आपकी जो चैट है, आपकी डीपी उसको दिखाई देगी, वो आपकी चैट को इस तरह से ओपन कर सकता है, आपका लास्ट सीन भी उसे दिखाई देगा और वो बंदा आपको मैसेज भी कर सकता है। अगर आप सिर्फ व्हाट्सएप डिलीट करेंगे तो सामने वाला बंदा ये सारे प्रोसेस कर सकता है, लेकिन अगर आप Whatsapp account को ही डिलीट कर देंगे तो इससे दोस्तों क्या होगा, अगर किसी के भी पास आपका मोबाइल नंबर सेव होगा, वो व्हाट्सएप की कॉन्टैक्ट लिस्ट में आएगा तो आपका नंबर यहां पर उसे दिखाई नहीं देगा, आपका नंबर डीपी दिखाई नहीं देगी, सिर्फ यहां पर दोस्तों इनवाइट का बटन दिखाई देगा। आप देखेंगे यहां पर ये सारे नंबर पर Whatsapp account बना हुआ नहीं है। अगर आप अकाउंट डिलीट कर देंगे तो आपके नंबर के सामने इस तरह से इनवाइट का बटन आएगा और यहां पर आपकी डीपी लास्ट सीन वगैरह दिखाई नहीं देगी। कोई बंदा आपकी चैट को इस तरह से ओपन करेगा तो वो आपको सिर्फ इन्वाइट कर सकता है, लेकिन आपको मैसेज वगैरह नहीं कर सकता है। तो यही फायदा होता है Whatsapp account delete करने का। तो अगर आप अपना अकाउंट डिलीट करना चाहते हैं तो आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है, यहां पर सेटिंग्स पर क्लिक करना है, यहां अकाउंट पर क्लिक करना है, यहां आपको ऑप्शन मिलेगा डिलीट अकाउंट, इस पर आपको क्लिक करना है। अब अकाउंट डिलीट करने से क्या-क्या होगा वो भी मैं आपको बता देता हूं। अगर आप अपना Whatsapp account delete कर देते हैं, आपने दूसरे डिवाइस के अंदर भी यानी कि लैपटॉप के अंदर या लिंक के डिवाइस की मदद से दूसरे मोबाइल में भी आप अपना अकाउंट यूज कर रहे हैं तो सभी डिवाइस से आपका अकाउंट डिलीट हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद जितनी भी आपके मैसेज की जो हिस्ट्री है यानी कि जो चैट आपने कर रखी है, फोटोज वीडियोस आपने शेयर कर रखे हैं व्हाट्सएप पर, वो सारे के सारे डिलीट हो जाएंगे Permanently. इसके साथ साथ अगर आपने व्हाट्सएप के अंदर कोई ग्रुप क्रिएट किया है या आप किसी ग्रुप में ज्वाइंट है, वहां से भी आप रिमूव हो जाएंगे, सारे ग्रुप डिलीट हो जाएंगे। और गूगल ड्राइव के अंदर जो आपका बैकअप है दोस्तों वो भी डिलीट हो जाएगा Permanently. ठीक है, इसके साथ अगर आपने व्हाट्सएप के अंदर पेमेंट इन्फो ऐड कर रखी है तो दोस्तों वो भी कैंसिल हो जाएगी, सारी डिलीट हो जाएगी। अगर आपने व्हाट्सएप पर कोई चैनल बनाया है तो वो भी डिलीट हो जाएगा। कुल मिलाकर अगर आप अपने नंबर से Whatsapp account को डिलीट कर देते हैं तो जो भी आपका बैकअप है वो आपको वापस नहीं मिलेगा। आप सेम नंबर से दोबारा से अकाउंट बना सकते हैं लेकिन आपकी चैट वापस नहीं आएगी। ठीक है, तो यहां पर आपको नंबर डाल देना है अपना, जैसे कि मैं डाल देता हूं। यहां पर नंबर डालने के बाद यहां पर आपको डिलीट अकाउंट पर क्लिक करना है। पहले आपको यहां पर अपनी कंट्री भी सिलेक्ट कर लेना है, नंबर डालना है और डिलीट अकाउंट पर क्लिक करना है। इसके बाद यहां पर इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। अब यहां पर सिलेक्ट ए रीजन पर क्लिक करके कोई एक ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। यहां पर आपको एक रीजन बताना है व्हाट्सएप को कि आप अपना अकाउंट क्यों डिलीट कर रहे हैं। कोई भी एक ऑप्शन यहां पर आपको सिलेक्ट करना है और नीचे डिलीट अकाउंट पर क्लिक करना है।
डिलीट अकाउंट पर क्लिक करने के बाद इस तरह से एक पॉपअप आ सकता है। अगर नहीं आता है तो कोई बात नहीं, अगर आया तो आपको फिर से यहां पर डिलीट अकाउंट पर क्लिक करना है तो इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। ये वाला पेज डायरेक्ट भी आ सकता है या फिर आपको डिलीट अकाउंट पर क्लिक करना है तो ये वाला पेज आ जाएगा। अब यहां पर फाइनल स्टेप है। अब यहां पर दोस्तों एक बार व्हाट्सएप फिर से आपको बता रहा है कि अगर आप अपना अकाउंट डिलीट करेंगे तो आप बैकअप वापस नहीं ले पाएंगे। ठीक है, तो यहां पर अगर आपको अपना अकाउंट डिलीट करना है Permanently तो आपको यहां पर डिलीट अकाउंट पर क्लिक करना है। कुछ ही सेकंड के अंदर आपका Whatsapp account delete हो जाएगा। आप देख सकते हैं दोस्तों हमारा अकाउंट जो है वो डिलीट हो चुका है Permanently. अब यहां पर जिस तरह से हम एक नया अकाउंट बनाते हैं व्हाट्सएप में, दोबारा से यहां पर हम नया अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं कोई दूसरे नंबर से। आपने जो अकाउंट डिलीट किया है उस सेम नंबर से आप अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो दोबारा से उसी नंबर से आप अकाउंट ओपन भी कर सकते हैं, लेकिन आपकी चैट्स, चैनल्स और आपके जो ग्रुप्स है वो आपको वापस नहीं मिलेंगे। एक नया फ्रेश अकाउंट आपका सेम नंबर से ओपन हो जाएगा। तो अगर आपको दोस्तों ये video थोड़ा सा भी पसंद आया है तो video को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को दबाकर ऑल पर सेट जरूर करना।